कई अगर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और दीख़े मैंने실ेन है आप सभी के सामने 5 जे candle देखें काफी doji candle है यहाँ पर आपको देखने को बला है doji candle बनते हुए दिखाई दिया यानि उपर की साइड इसने जो high मारा है वो इस जगह देखें 38,850 का something का high मारा है उस high के बाद देखें यहाँ पर आपको एक doji candle बनता हुए दिखाई दिया यानि market गया तो उप की साइड ता लेकिन वहाँ पर एक सेलिंग देखने को बली फिर उसी जगह देखें आके इसने आपकी क्या दी क्लोजिंग दी यानि जिजगह आपकी opening मिली है उसी जगह इसने क्लोजिंग दी है और यहाँ पर एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो नीची की स अगर आप देखोगी तो यह अच्छे बढ़ी है तीजी के साथ देखें यहाँ पर आपका सपोर्ट मिल रखा था अभी तक अगर आप देखोगे तो इस सपोर्ट पर देखें मार्केट कंटिन्यू काम कर रहा था देखें इस टेरेल लाइन को अगर आप देखाई दिया और उसमें आपको ना बिरेकडाउन देखने को बला और ना ही आपको देखें ब्रेक आउट देखने को बला इन दोनों में से देखें कोई भी चीज आपको नहीं देखने को बली और उसी चीज को देखें अगर मैं बात करूँ इस जगह देखें फाइब मिल के चार्ट प सब्सक्राइब करें तो इस जगा हम एक बॉक्स लगाना चाहेंगे और जब बॉक्स देखिए मैंने आपके लिए यहाँ पर ओपन किया है देखिए अब जब बॉक्स आपका लग चुका है ठीक है अब एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो भी मैं अपडेट आ चीज और मैं आपको समझा देता हूं कि अप मार्केट में कैसे काम करना है इतना तो हमको समझे में आया है किaxe बंद चुका है ante और पहले बही काफी बंद चुके है इसके अनदर और यहां पर देखिए आपको एक riders है एक तो बाट और यहां पर आपको देखने को मिलगा की सप्षाइट प्सका is यानि आप सपोट और वैंड रिजिस्टन पर कर रहा है जैसे कि मार्केट में अपको ओपनिंग देखने को मिली तो आपको मॉर्निंग में देखने को मिला हुआ कि काफी फास्ट तेजी से देखे मार्केट ने इस जगा लो मारता और उसी जगा से देखे एक इसने हाई भी मारता जो कि कई ने कई अगर मैं बात कहूं तो यहां पर जो हाई देखने को मिला था वो 37,050 के यानि अगर मैं बात कहूं तो मार्केट ओपन होने के बाद ही फाइब मिल्ट के अंदर जो पूरा मूप हुआ था और जो पूरा जो मूप हुआ था जितने भी मूप में पूरी कंडिशन थी वह आपके 150 पॉइंटों से लेके 200 पॉइंटों के अस्वास की थी मतलब आप स शाप साफ बोलाता कि अगर मार्केट आपका गेप के साथ उपर ओपन हो जाता है तो आपको बेल को सुशे काम करना इंग को बिल्कु किलियर आपको इस जगह चार्ट दिखाई दे रहा है ठीक है तो यह हमको समझ में आ गए यानि अब मार्केट में जो नई तेजी देखने को हमको मिलेगी उसके लिए हमको कैसे काम करना वो मैं आपको समझा देता हूं ठीक है यहां पर मैं आपको देखे वो लेवल आपको देखाई दे रहा है यह 30,500 का देखे जे वाला मैंने आपसे बोला था कि इसके उपन निकलता तो हम बाइंग कर सकते हैं वस कंडिशन इतना है कि आपका सिंपल ओपन होना चाहिए गैप से ओपन हो जागा तो कोई वेनिफेट नहीं मिलेगा और मार्केट गैप से है लेकिन उसके बाद भी आपको एक बात समझ में आनी थी कि वही मैंने एक चीज़ा बोली थी वही हम खुलते ही ओपन बाइंग नहीं करेंगे मार्केट अगर थोड़ा डिप देता है तो हम वहाँ पर आपॉच्वानिटी देख सकते हैं तो उस जगह से भी एक अच्छा पॉफिट मिला है अब चलिए बात कर लेते नए टार्गेट की तो नए टार्गेट के बारे में मैं सब सर पहले अगर बात कहूं तो मार्केट अगर 38,850 के उपर निकलता है और जे आपका जो टाइम फिरेम हो सकता है वो इस जगह 5 मिलका हम टाइम फिरेम लेंगे इस 38,900 का होगा देखे इस जगह आपको देखने को मिलेगा 38,900 का दूसा जो टार्गेट हमको देखने को मिलेगा वो 38,980 रुपेगा होगा यानि इसमें 80 पॉइंट हम और एट कर सकते हैं और तीसरा और जो लास्ट टार्गेट हमको देखने को मिलेगा वो इस जगह देखे 49 40,200 का देखने को मिलेगा यानि जो तीसा टार्गेट है वो बड़ा टार्गेट है इस जगह आपको जे चीज समझ में आना चाहिए अब देखिए इस कंडिशन में आपको बताता हूं कि अगर आपका मार्केट इस जगह 38,500 के 38,500 के ऊपर निकलता है ओपनिंग नीचे जो आपको दिखाई दे रहा वो इस लेवल पे दिखाई दे रहा देखिए एक चीज और मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूं जिससे आपका जो किलियर हो जाएगा कि वही जे वाला जो गैप है ना जे गैप का फिल होगा और हम इस गैप का कैसे वेनिफिट उठा सकते ह हैं अब मैंने आप सभी के सामने option chain open किया इस जिगह और option chain के अंदर अगर आप देखोगे तो आपको देखें यहाँ पर देखने को मिलेगा देखें कल expiry आपकी आज मार्केट आपका फिलेट है रहा ना उपर की साइट जा रहा था 38,850 के उपर और ना ही आपका 38,600 के नीचे जा रहा था तो यानि अगर आप देखोगे तो मार्केट इसी समय देखें consolate करता हुआ दिखाई दिया अब यहाँ पर देखें एक चीज मैं आपको बिल्कुल समझाना चाहूँगा और आपको बताना चाहूँगा कि जो बड़ी पुदीशन है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस लेवल पर देखें यहाँ पर 38,900 के आसवाज भी देखें काफी बड़ी पुदीशन है उसके 100 पॉइंट अगर आप ऊपर चलोगे तो इस जगह भी आपको काफी बड़ी पुदीशन देखने को मिलेगी यानि इसको पार ही नहीं कर पाएगा मार्केट जी आप समद लीजी ठीक है अब यहाँ पर अगर मैं बात कहूं सपोर्ट सपोर्ट कहां पर दिखाई दे रहा है तो सपोर्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देखें कितनी बड़ी पुदीशन है आप देखें ओपन इंटे होगे तो यहाँ पर देखें सबसे आदो जो पुट आपको बाइंग होते हुँ दिखाई दिये वह 38,500 पर देखने को बले तो यानि लोगों को मानना है कि हाँ वही पुट हमको सस्ता मिले रहा है तो इस जगह पुट पर भी दाव किया है लोगों ने यह आपको चीज़े समझ में आना चाहिए लेकिन आज का जो डाटा है वो 50-50% है यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो 50% का डाटा दिखाई दे रहा है इस जगह भी अगर आप देखोगे तो 50% है क्योंकि मार्केट आपका साइड़े वेस्त है इस जगह अब देखे आप सभी के सामने इस चार्ट ओपन किया है इसको आप समझे कितना बढ़िया देखे यह आपका दिखाई देता है कि अगर मार्केट आपका इस लेवल पे ओपन हुआ ठीक है इस लेवल पे ओपन हुआ इस जगह इसने कंसुलेट किया समय बिताया और फिर उसके बात एक नीचे की साइड डाउ Natal देता है तो इस जगां क्या सकते हैं क्या करे सकते हैं यह बाइं कर सकते हैं इस जगांम आतो यह कोड HE ऊटो चुर्ण जिना है और पहला टार्गेट आपको छोटा टार्गेट देखने को मिलेगा बड़ा टार्गेट नहीं देखने को मिलेगा छोटा टार्गेट देखने को मिलेगा जो कि आपका 38,500 का देखने को मिलेगा अगर एक बार 38,500 को भी किरोस कर देता है तो फिर आपको इसमें देख को मिलेगा 30358 का और फिर आपको देखने को मिलेगा लाश्ट टारजट एजगा जो की 38200 के सम्तिंग का देखने को मिलेगा यानि अगर मैं बात कहूं तो यहाँ पर 400 पॉंटों के आसवास के टार्गेट आपको देखने को मिल जाएंगे वस कंडिशन इतना है कि आपका जो वाला जी जी लेवल आपको दिखाई दे रहा है जी लेवल देखें यहाँ पर जी लेवल किस लेवल पर है यह आपका 38,600 का लेवल है इसमें क्या होना चाहिए कि मार्केट आपका ओपनिंग ऊपर की साइट दे लेकिन किलोजिंग नीचे होना चाहिए यह आप 15 मिट के चार्ट पर ले सकती हो ठीक है आपको समझ में आ चुका है यहाँ पर अब यहाँ पर ही देखें अगर मैं बात कहूं तो आपको बिल्कुल खड़ी तेजी दिखाई दे रही है यानि अगर आप देखो गए तो यहाँ पर कंटीनियो आपको बाइंग दिखाई दे रही है और एक चीज में आपको बिल्कुल पता है आप सभी को कि कि सीधा उपर नहीं जाते और कभी भी मार कि सीधा नीचे नहीं आता था ठीक है अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर आपको पहला बालियूम का दील था दे वह एंपर इसके बाद चो टैफप बारलियूम की करे तो यहाँ पर icon लोगों का इंटेज जो है वो कम होते जाता है ठीक है तो अगर उपर से हमको पॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है तो उच जगह हमको उसकी अपॉचुनिटी लेना है और यहां पर देखिए आपकी जो किलोजिंग यहां पर दिखाई दे रही है 38727 के आसवास की ठीक है कि वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए